गाइस, Fusion Finance Limited के ऊपर जितनी भी चीज़ें हम लोग देखें सब नेगेटिव ही फ़िलहाल दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसका आज का भी परसेंटेज देखोगे तो लोअर सर्किट 5% पे चल रहा है। और यहाँ पे प्लेजिंग की बात हमने की थी पिछले जितने भी वीडियोस में हमने इसे डिस्कस किया था। इसके अलावा shareholding pattern में आके चेक करेंगे तो F I I, D I I सभी अपना स्टेक कम कर रहे हैं। कौन बढ़ा रहा है? पब्लिक। तो मैंने जब भी बोला पब्लिक का स्टेक जब बढ़े तो हमारा इंटरेस्ट कम हो जाता है। और after giving this bad result 305 crore का नेगेटिव में इसने रिजल्ट दिया है Q2 का, जो कि बहुत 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 ज़्यादा ख़राब है। तो इसीलिए ये जो आपको चार्ट में दिखाई दे रहा है ये कहाँ तक जाएगा इसका कुछ अता पता नहीं है। तो जब कुछ अता पता ना हो और हर चीज़ नेगेटिव दिख रही हो तो वेट करना ज़्यादा अच्छा होता है। मार्केट में किसी भी शेयर से, गिरते हुए शेयर से अगर लड़ाई करोगे तो चांसेस हैं कि बहुत पैसा डूब जाएगा या बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो मैं इसमें एंट्री कब करूँगा? अभी देखिए मेरे पास भी ये स्टॉक है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं है, रिस्क पे ही लिया था, तो जो भी है अच्छे खासे लॉस में है। और जितने भी आप लोगों के पास ये होगा स्टॉक वो बहुत ज़्यादा लॉस में ही होगा, और जिन्होंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लिया होगा उनको पैनिक ज़्यादा हो रहा होगा। ठीक है, तो मेरे लिए पर्सनली इसमें एवरेजिंग का टाइम तभी आएगा जब इसमें से कुछ कंडीशंस मीट करे, जैसे इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आए, इससे अच्छा नहीं, इन सब रिजल्ट से अच्छा आए, तब मैं इसमें कंसिडर करना शुरू करूंगा। या फिर पब्लिक का जो स्टेक है वो कम हो और वो F I I, D I I या फिर प्रमोटर के पास जाए और अच्छा खासा स्टेक कम होना चाहिए पब्लिक से और जाना चाहिए F I I, D I I और प्रमोटर के पास, तब ये एक कंडीशन हो जाएगी, इसमें भी मैं कंसिडर कर पाऊंगा। और या फिर ये प्लेजिंग जो है ये ज़ीरो हो जाए तो भी शायद मैं इसके ऊपर दोबारा नज़र बना पाऊँ एवरेजिंग करने के लिए। अभी फ़िलहाल मैं इसे इग्नोर कर रहा हूँ, गिरे गिरे या थोड़ी बहुत रिकवरी भी दिखाएगा तो भी मैं इसमें एंटर नहीं करूँगा, एवरेजिंग नहीं करूँगा। मुझे पता है जब ये टर्न अराउंड करने लग जाएगा तो आप में से कई सारे लोग इसके ऊपर पूछेंगे क्वेश्चंस, लेकिन उस टाइम भी मेरा यही जवाब रहेगा कि जब तक मुझे इसके फंडामेंटल्स में, बेसिक जो मैंने अभी आपको बोला shareholding pattern में और इसके रिजल्ट्स में जो पॉजिटिविटी चाहिए वो अगर नहीं दिखती तो मैं इसमें एवरेजिंग नहीं करूंगा। बाकी आपकी अगर कुछ और Strategy है आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो।